Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, हम Kanha ji की ड्रेस बनाएँगे एक रुमाल से और बिना किसी सिलाई मशीन की हेल्प से हम इस ड्रेस को बनाएँगे। यहाँ पर हम चार और पाँच नंबर Kanha ji के लिए इस ड्रेस को बना रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है, इस रुमाल को हम ऐसे खोल लेते हैं और यहाँ पर इसका मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ। ये देखिए इसकी चौड़ाई है यहाँ पर बारह इंच। अब हम इसको यहाँ से देखिए ऐसे मोड़ेंगे, हम यहाँ पर इसको ऐसे निशान लगाएँगे। यहाँ से देखिए हम ये छः इंच पर इसके हाफ में ऐसे करके इसको यहाँ से कट कर देंगे। अब हम कट करने के बाद देखिए ये हाफ वाला पीस हमने ले लिया है और यहाँ पर देखिए मैंने बताया है इसको छः इंच चौड़ाई में लिया है मैंने और बारह इंच इस हैंकी की यहाँ पर लंबाई थी। तो अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच पर एक मार्क लगाएँगे। इस तरह से साढ़े पाँच इंच पर मार्क लगाना है और बिल्कुल हमें इसका सेंटर देखिए यहाँ से इसके सेंटर पर यहाँ अंदर की साइड ऐसे मार्क लगाएँगे और इस सेंटर से हमें यहाँ से देखिए ऐसे फोल्ड करना है। इसको एक बार इधर से फोल्ड कर लेते हैं और एक बार ऐसे इधर से हम इसको फोल्ड करेंगे। और इसको फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा है इसको हम कट कर देंगे। और यहाँ पर देखिए अब हम इस पर मार्क लगाएँगे तो यहाँ से हम यहाँ से देखिए इस वाले कॉर्नर से साढ़े तीन इंच पर एक मार्क यहाँ पर लगाएँगे और यहाँ से भी साढ़े तीन इंच पर एक मार्क यहाँ से लगाएँगे। और फिर हमें ऊपर से नापना है यहाँ से, तो देखिए यहाँ से हम तीन इंच पर ऐसे मार्क लगाएँगे और यहाँ से इसको ऐसे एक इंच पर मार्क लगाएँगे, इस तरह से एक इंच पर। और यहाँ से भी हमें तीन इंच पर मार्क लगाना है। ये देखिए हमने तीन इंच लिया है और यहाँ से लगाएँगे हम एक इंच पर मार्क और इस मार्क को हम यहाँ पर इस मार्क से मिला देंगे। यहाँ से देखिए इसको जो हमने नीचे मार्क लगाया था इस मार्क से इस तरह से मिलाएँगे और इधर की साइड भी इस वाले मार्क को इस वाले मार्क से यहाँ से ऐसे मिला देंगे। और मिलाने के बाद हम इसकी यहाँ से देखिए इस तरह से कटिंग करेंगे और यहाँ से भी कटिंग करेंगे। तो यहाँ से चलिए कर लेते हैं इसको कटिंग। हल्की सी गोलाई लेनी है हमें यहाँ पर, बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है, बहुत हल्की सी गोलाई लेते हुए हम इसको कट कर देंगे। और ऐसे ही हम इधर की साइड करेंगे। आप चाहें तो इस पर यहाँ पर ऑल पिन लगा सकते हैं, ऑल पिन से फिर ये हिलेगा नहीं। और यहाँ से भी हम इसको ऐसे कट करेंगे।
अब हम इसको देखिए यहाँ से ऐसे खोल लेंगे और ये जो पोर्शन है इधर वाला और इधर वाला, इसे हमें स्टिच करना है। तो यहाँ से देखिए हम इसको ऐसे मोड़ेंगे इधर से और यहाँ तक मोड़ेंगे इसको और मोड़ने के बाद इसको निडल की हेल्प से स्टिच करेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमें ये सिलाई लगानी है। यहाँ से देखिए दोनों साइड से हमने इसको स्टिच कर लिया। अब ये हमारी किनारी है और इससे जो दूसरी साइड है, यहाँ पर हम देखिए इसको, ये उल्टी साइड है, हैंकी की ये सीधी साइड है। तो उल्टी साइड की तरफ़ हम इसको ऐसे मोड़ेंगे और ऐसे मोड़ने के बाद इसके ऊपर भी हम यहाँ से इसको स्टिच करेंगे। यहाँ से भी स्टिच करने के बाद अब देखिए इसको हम उल्टी साइड से ही ऐसे रखेंगे। देखिए ये ये सीधी साइड है और इसको हम यहाँ से ऐसे मिला देंगे इस तरह से। और मिलाने के बाद अब देखिए यहाँ पर ओपन साइड है, हम इसको यहाँ से यहाँ तक स्टिच करेंगे और यहाँ से यहाँ तक स्टिच करेंगे। यहाँ कॉर्नर पर आने के बाद जहाँ से देखिए हमने ये बाजू बनाई थी, यहाँ पर दोनों पीस को हम इस तरह से लेंगे और इस तरह से नॉट लगा देंगे, तो यहाँ से ये पक्का हो जाएगा।
और जैसे हमने देखिए फ्रेंड्स, इधर से इसको सिला है, ऐसे ही इसको इधर से भी सिलकर रेडी कर लेते हैं। देखिए दोनों साइड से हमने इसको स्टिच कर लिया, अब हम इसको यहाँ से ऐसे सीधा कर देंगे। ऐसे देखिए, सीधा करके यहाँ से इसको ऐसे हाथ से सेट कर देंगे, थोड़ा सा हाथ से प्रेस करके, और इधर से भी इसको ऐसे ही सेट कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे Kanha ji की, और जैसे ये देखिए कोने निकल गए हैं, इन कोनों को हम अंदर की साइड ऐसे करके इनको भी हम सुई से एक बार स्टिच करेंगे। यहाँ से देखिए फिर ये बाहर की साइड नहीं निकलेंगे। इस तरह से हम इन पर टाँके लगा देंगे दोनों साइड, तो ये पक्के हो जाएँगे और अंदर की साइड एडजस्ट हो जाएँगे। ये देखिए यहाँ से ये अंदर की साइड हो गया है और यहाँ से देखिए इधर से बाहर निकल रहा है, तो इसको भी हम इसी तरह से स्टिच करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी ड्रेस बन करके तैयार हो गई है और ये Kanha ji की गाउन वाली ड्रेस है, इसको हम Kanha ji का गाउन भी बोल सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको इसको बनाना सिखाया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।